हाई फ्रेंड्स हाव यू वेलकम तो दिस चानल एंड लेट सी आ टोड़ेज वीडियो एंड दैट इस ओन विंग्स ओफ करेज लेसन तो यह लेसन बच्चों इंडियन एर फोर्स के एक सीनियर एर आफिसर के बारे में जिनका नाम है अर्जन सिंग तो बच्चों इसके उप पर हम पहले वीडियो बना चुके लेकिन वह इंग्लिश में यह उस लेसन का हिंद एक्स्प्लेशन है तो चलिए शुरू करते एयर फोर्स मार्शल अर्जन सिंग बारतिय मिलिटरी इतियास के एक आइकॉन है मतलब आदर्श जो हमेशा एक वार हीरो के रूप में जाने ज सब्सक्राइब किया था मतलब जीत दिलाई थी तो यह युद्दवच्चों अगस्ट 1965 में शुरू हुआ था और 23 सेप्टेंबर 1965 में खतम हुआ था तो यहां पर इंडियन एर फोर्स को यंक आ गया है तो इसका मतलब है कि स्तापना जो हुई थी वह 1932 में हुई थी लेकि वह पूरी तरह इंडिया की बनी तो 1965 तक उसे जवा नहीं कहा जा सकता है मतलब उसे युद्ध का ज्यादा एक्स्पिरेंस नहीं था तो वह अकेले ऐसे अफिसर थे जिने एर फोर्स की सबसे हाइस पोस्ट मार्शल मिलिये जो आर्मी के 5 स्टार फिल्ड मार्शल की लेवल जिन्होंने 60 से ज्यादा एर क्राफ्ट को उड़ाया है उन्होंने इंडियन एर फोर्स को दुनिया की सबसे शक्तिशाली और चौथी सबसे बड़ी एर फोर्स बनाने के लिए महत्व पूर्ण भूमिका निभाई तो यहां पे आप देख सकते हूं कि 2019 तक हमारी टोटल ए यह कहते कि अर्जन सिंग का योगदान बहुत ज्यादा है इंडियन एर फोर्स उनके साथ ही बड़ा हुआ वह मिलेटरी लीडर्शिप के सच में उतकुरुष्ट एपिटॉम प्रतिक थे मतलब लीडर्शिप कैसी होनी चाहिए यह उन्हें देखके पता चलता है जैसे चत अर्जन सिंग को 2002 में गनतंत्र दिवस पे मार्शल की रैंक से सम्मानित किया गया सैम हर्मोस जी फ्रेम जी जमशेद जी मानेक्षा एंड केम करियपपा इन दोनों आर्मी जनरल्स को भी आर्मी की सबसे बड़ी रैंक फिल्ड मार्शल से सम्मानित किया गया है मतलब फाइ एर पावर मतलब हवा की जो ताकत है उसका भी उन्हें बहुत ज्यादा ग्यान था और खली ग्यानी नहीं था उसका ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल किस तरह करना चाहिए यह भी वह अच्छी तरह से जानते थे तो अर्जन सिंग ने बहुती मेनत से बहुती लगन से 1965 के यु तो आप ही सोच सकते हो कहा उस समय अमरीका के मौडन सेबर एरक्राफ्ट और कहा हमारे पुराने एरक्राफ्ट फिर भी उन्होंने पाकिस्तान को सक्सेस हासिल करने नहीं दिया तो कपिल का यही कहते है कि उनका सबसे बड़ा योगदान इस युद्ध में था तो उनके भूमिका की काम की तारिव करते हुए उस समय के रक्षामंती वाई भी चववान मतलब यश्वंत्राव बल्वंत्राव चववान ने उनके लिए कुछ लिखा क्या लिखा एर मार्शल अर्जन सिंग इंसानों में एक रत नहीं काफी कुशल दुरुड मतलब अप कर रहा था तो 1944 में इन्होंने आराकन कैम्पेंग के दौरान एक स्कौडरन का नित्रुत्व किया था जो जापान के खिलाब लड़ रहे थे महत्व पूर्ण इंफाल कैम्पेंग के दौरान उपर से नजदी की एर सपोर्ट देने का भी काम किया था और बात में एडवांस ब्रिटिशों का गुलाम था और इसी के वज़े से वह ब्रिटिशों के साथ वहाँ पे शामिल हुआ था तो आराकन कैम्पेंग कहा पे हो था पच्छिम मैनमार में हो था जिसमें जापान के खिलाफ एलियड फोर्स मतलब एक साथ लड़ने वाले फोर्स जिसमें रॉयल ए लिमफॉल कैम्पेंग और जो यंगुन कहा गया है तो वह मैनमार का एक बहुत बड़ा शहर है तो यहां पे उन्होंने बहुत बढ़िया काम करके दिखाया तो उनके उस शौर्यों को वही पे स्विकारते हुए वहाँ के जो सुप्रिम एलिड कमांडर थे उन्होंने उन् सिंग्विश फ्लाइंग क्रॉस डीएफसी अवार्ड वही पे दिया और वह वह अवार्ड पाने वाले पहले भारती पाइलेट थे तो बच्च्च उस समय दोनों फोर्स के जो इलिड कमांडर थे वह थे लौड लुइस मांट बैटन और उन्होंने ही अर्जन सिंग को उस सेवा से निवरुत्त हो गए तो यह उनका कारेकाल है आप देख सकते हो तो अब उनकी स्टोरी बच्चपन से आप बताए गई है कि उनका जनम 15 अप्रेल 1919 में लायालपूर में हुआ जो आज अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का फैजलाबाद है तो अपनी शिक्षा उन सदस्य के तौर पे नौर्थ वेस्टर्न फ्रंटायर प्रांत में वेस्ट लैंड वेपीटी बी प्लेंस को उड़ाना था तो उस समय वच्चो स्कौडरन वन के मिंबर थे तो स्कौडरन का मतलब है इसमें आम तोर पर कई विमान और पाइलट चालक दल और मेकैनिक अपनी इंडियान एरफोस स्कौडरन नंबर वन में फ्लाइंग ओफिसर के पोस्ट पे होकर हरीकेन एरक्राफ्ट उड़ाने के लिए लोटे मतलब उनको प्रमोशन मिला अब वो स्कौडरन के मेंबर के बजाय अब फ्लाइंग ओफिसर बन गए थे तो एक जूनियर अधिकारी र वजे से उन्हें 1944 में DFC अवार्ड मिला यह हमें पता है और 15 अगस 1947 को जब हमारा देश्वतंत्र हुआ तो उन्हें दिल्ली के लाल किले के उपर से 100 इंडियन एरफोर्स के एरक्राफ्ट को फ्लाइपास्ट करने का नेत्रुत्व का विशेश सम्मान मिला तो फ्लाइपास लीडर के बाद उनको विंग कमांडर का रैंक प्रमोशन मिला तो विंग कमांडर बच्चो एक सीनियर अधिकारी रैंक है तो जैसे यह रैंक उन्हें मिली तव यूके के रॉयल स्टाफ कॉलेज में हाजिर हुए और भारत के स्वतंत्रता के तुरंद बाद उन्होंने अं अब ग्रूप कैप्टन भी एक बच्चो सीनियर अधिकारी रैंक है जो विंग कमांडर से उपर रहती तो 1949 में उन्हें एर कमोडर के रैंक में प्रमोट किया और उन्होंने एर ओफिसर कमांडिंग इन शॉट एओसी जो ऑपरेशनल कमांड का पद रहता है उसे ले लिया और यह पद बाद में वेस्टन एर कमांड के रूप में जाने जाने लगा तो एर कमोडर बच्चो वन स्टार एर ओफिसर रैंक है तो इसके बाद ही एर ओफिसर कमांडिंग का पद मिलता है अर्जन सिंग की महत्ता विशेषता यह थी कि एर ओफिसर कमांडिंग के ओपरे परेकाल संभाला उनके एयर वाइस मार्शल के प्रोमोशन के बाद उन्हें एयर ओफिसर कमांडिंग चीफ के तौर पे न्यूक कर लिया तो एयर वाइस मार्शल एक टू स्टार एयर ओफिसर की रैंक के तो 1962 के युद्ध के अंततक जो भारत और चाइना के बीच हुआ था उन्हें डेपुटी चीफ आफ एयर स्टाफ बनाया गया तो उसे आज असिस्टन्ट चीफ आफ दे एयर स्टाफ कहा जाता है और 1963 में वह एयर स्टाफ के वाइस चीफ बन गए तो आगे वह शिक्षा जॉइंट एयर ट्रेनिंग एक्सरसाइज के पूरी तरह से कमांडर थे जो इंडियन एयर फोर्स रॉयल एयर फोर्स और रॉयल आस्ट्रेलियन एयर फोर्स के साथ हुई थी तो ये एक बहुत बड़ी बात है एक अगस्त 1964 में एयर मार्शल की रैंक उने मिली तो एयर मार्शल ये एक थ्री स्टार एयर आफिसर रैंक है और अरजन सिंग ने इंडियन एयर फोर्स का कंट्रल अपने हाथ में तब लिया जब वह फिर से बन रही थी और नए चालेंज इसका सामना करने के लिए तैयार ह तो पहले वह रॉयल इंडियन एयर फोर्स थी लेकिन अब वह इंडियन एयर फोर्स बन गई थी तो इसका मतल्ग वह खुद को फिर से बना रही थी तो सिंग पहले से ऐरचीफ थे जिन्होंने अपने ठाण करन्सी को मतलों अपने फ्लाइंग के ग्यान को कुषलता को प्लेंस के साथ आज के जमाने के नैट्स और वेंपाइस जैसे एरक्राफ्ट भी शामिले उन्होंने सूपर कॉंस्टिलेशन जैसे ट्रांस्पोर्ट एरक्राफ्ट को भी उड़ाया है 1965 में जब पाकिस्तान ने उनका ओप्रेशन ग्रैंड स्लैम अपनी पूरी फोर्स से ताकत से जम्मू कश्मिर के अखनूर शहर पर हमला किया तब सिंग ने भी इंडियन एर फोर्स का नेत्रुत्व युद्ध में साहस, निश्य और बहुत ही कुशलता से किया तो उस समय प्राबलम ये थी वच्चो के एर फोर्स के ओपर कुछ पावन दिया थी कि वो अपनी ताकत को पूरी तरह इस्तमाल नहीं कर सकते पर इसके बावजुद उन्होंने इंडियन एर फोर्स को विज़य दिलाया उनको युद्ध में एर फोर्स के चतूर नेत्रुत्व के लिए पद्म युभूशन पुरसकार भी दिया गया उसके बाद युद्ध में एर फोर्स के योगदान को पैचानके चीफ अप दे एर स्टाफ के रैंक को बढ़ाया गया और अरजन सिंग पहले इंडियन एर फोर्स के एर चिफ मार्शल बने तो एर चिफ मार्शल बच्चो यह एक फोर्स स्टार एर अफिसर रैंक है तो इससे पहले कोई भी एर चिफ मार्शल नहीं बना था तो वो उनके इंडियन एर फोर्स के कारेकाल के अंत तक विमान चालक फ्लायर रहे जिन में वो फॉर्वर्ड बेसेस को यूनिट्स को विजिट देते थे और स्कॉर्डरं के साथ कभी-कभी उडने भी चले जाते थे तो 1969 में वो रिटायर हुए और उसके बाद उन्होंने स्विजर लेंड के एमबेसेडर्शिप ली तो मतलब वो भारत के राज़दूत बने वो डिसेंबर 1989 से डिसेंबर 1990 तक दिल्ली के लिटेनन गवर्नर रहे तो रिटायर होने के बावजूत काम बन नहीं किया बच्चो बारत सरकार ने मार्शल अब दे एरफोर्स ये रैंक अर्जन सिंग को जन्यूरी 2002 में दे दी जिस वज़े से इंडियान एरफोर्स के वो पहले और अकेले फाइस्टार रैंक वाले अधिकारी बने और 16 सितंब 2017 में उनका देहान तो हो गया तो आप लाइफ में क्या बनना चाहते हो नीचे कमेंट जरूर कीजिए थैंक यू सो मच पर वाचिंग वाचिंग वीडियो और सब्सक्राइब इस चानल कीप स्टड़ींग बाइबाइ